नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर और आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कारणों के बारे में बताने वाला हूं जिनकी वजह से आपका लिवर खराब हो सकता है और आप liver failure के सिचुएशन में जा सकते हैं, जिसकी वजह से आपको liver transplant भी कराना पड़ सकता है या फिर आपकी जान भी जा सकती है। ये कारण आपको पता होना इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आपका liver आपके शरीर में 500 से भी ज़्यादा functions को प्ले करता है और ऐसे में जब आपका liver अपने functions को सही से प्ले नहीं कर पाता तो इसका रिजल्ट ये रहता है आपके शरीर में कई और दिक्कतें बनने लगती हैं, आपके कई और बॉडी पार्ट्स खराब होना शुरू कर देते हैं। तो आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी, आपको उन कारणों का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी इसलिए भी हो जाता है। तो सबसे पहले कारण की हम बात करें तो सबसे पहला कारण रहता है आपका एक्सेसिव अमाउंट में alcohol का कंजप्शन करना। शराब पीना आज के टाइम में बहुत कॉमन हो चुका है। जैसे ही बच्चे कॉलेज में जाते हैं वहाँ शराब पीने की आदत उन्हें लग जाती है और कुछ बच्चे इसे लॉन्ग टाइम के लिए रख लेते हैं। और कई सिचुएशंस में ऐसा देखा गया है, कई पेशेंट्स हमारे पास जो आते हैं वो बताते हैं कि उन्होंने कॉलेज टाइम से ही शराब पीना शुरू कर दिया था और वो डेली बेसिस पर शराब पीने लग गए। उन्हें एंजॉयमेंट के लिए शराब पीना अच्छा लगता है, किसी को किसी को स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए शराब पीना अच्छा लगता है, लेकिन वो ये भूल जाते हैं उनके शरीर की भी कुछ कैपेसिटी होती है, उनके liver की भी कुछ कैपेसिटी होती है और वो एक्सेसिव अमाउंट में alcohol का कंजप्शन करना शुरू कर देते हैं और इसका रिजल्ट ये रहता है आपके liver पर प्रेशर पड़ता है metabolism का, और जब ये प्रेशर लगातार बना रहता है तो इसका रिजल्ट ये रहता है आपका liver failure की ओर बढ़ जाता है, उसमें कोई ना कोई दिक्कत आना शुरू हो जाती है। एक कारण तो आपका ये रहता है। दूसरा कारण जो बहुत ही कॉमन देखा जाता है वो होता है मोटापा यानी Obesity. जब आप बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लेते हैं या आपके liver में फैट एक्यूमुलेट होने लग जाता है तो इस सिचुएशन में आपका liver अपने काम को सही से नहीं कर पाता। जब आप बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लेते हैं तो इस समय आपका liver सही से अपने functions को प्ले नहीं कर पाता क्योंकि आपकी metabolism प्रोसेस स्लो हो जाती है, आपके liver में और भी दिक्कतें आने शुरू हो जाती हैं। जब भी कोई व्यक्ति अपना वेट बॉडी मास इंडेक्स से ज़्यादा रखता है तो इस सिचुएशन में पेशेंट्स में कई दिक्कतें बनने लग जाती हैं, उनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लग जाता है, उनके शरीर में कई और दिक्कतें भी बनती हैं। उन्हीं दिक्कतों में से एक होता है आपके liver में दिक्कत बनना। आप फैटी liver की प्रॉब्लम को भी फेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने वेट को रिड्यूस करना है, आपको अपनी diet में उन सभी चीज़ों को हटा देना है जो आपके वेट को बढ़ाती हैं या जिनकी वजह से आपका liver खराब हो सकता है, जिसकी वजह से आपके liver में फैट एक्यूमुलेट होता है। जैसे कि आपको fried foods को बिल्कुल हटा देना है, आप खाएं तो वीक में एक बार खाएं, टोटली आप इस पर डिपेंडेंट ना हो। आप बहुत ज़्यादा sugary foods को खाते हैं तो आप इसको भी कम करें। अपनी एक रिस्ट्रिक्शंस ज़रूर रखें अपनी diet में। आपको कोशिश करनी है आपको ऐसा खाना खाना है जो ईजिली डाइजेस्ट हो जाए।
वहीं तीसरा कारण जो देखा जाता है पेशेंट में वो होता है Viral Hepatitis, यानी जब आपका liver किसी वायरस की वजह से इफेक्ट करता है। आपने गंदा पानी पिया, उसमें कोई वायरस आपके शरीर में चले गया, या फिर आपने कुछ खाना खाया जिसकी वजह से वो वायरस आपके शरीर में चले गया और ये आपके liver को डैमेज करना शुरू कर देता है। अब हेपेटाइटिस क्या है, तो इसके लिए मैंने स्पेसिफाइड एक वीडियो बना रखी है जो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर इजीली देख सकते हैं। आपको hepatitis A, B, C, D, E कोई सा भी वायरस डैमेज कर सकता है आपके liver को, तो इसलिए आपको इसकी जानकारी होना बहुत जरूरी है। आप उस वीडियो को जरूर देखें। वहीं एक कॉमन जो चौथा कारण देखा जाता है वो होता है आपका जेनेटिक डिसऑर्डर, यानी अगर आपके फोर फादर या फादर को liver से रिलेटेड कोई भी दिक्कत बनी होती है तो इसकी वजह से आपको भी liver में प्रॉब्लम हो सकती है। अब आपको क्या करना है, आपको ज़्यादा सचेत रहना है, आपको कोशिश करनी है आप कोई भी ऐसे food items को अपनी diet में इंक्लूड ना करें जो आपके liver को डैमेज करें। आपको अपने आप को हेल्दी रखने की तरफ ज़्यादा कोशिश करनी है और ना कि आपको अपने लाइफस्टाइल में जंक फूड्स वगैरह को इंक्लूड करना है जो आपकी हेल्थ के लिए सही नहीं है। आपको alcohol के कंजप्शन पर भी खास ध्यान रखना होगा। और एक कारण होता है आपका Viral Hepatitis, यानी इस सिचुएशन में पेशेंट का इम्यून सिस्टम ही उनके liver को डैमेज पहुंचाना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से उनका liver सही से काम नहीं कर पाता और वो Viral Hepatitis की सिचुएशन में पहुंच जाते हैं। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको पता चल गया होगा कि किन कारणों की वजह से आपका liver खराब हो सकता है, आप liver failure की ओर जा सकते हैं, आप liver सिरोसिस की ओर जा सकते हैं, आपका liver फैटी liver बन सकता है। तो आपको ये गलतियां बिल्कुल नहीं करनी है। और अगर आप liver की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो इसके लिए आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट रहता है। आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और श्रेयास की डॉक्टर की टीम से कंसल्ट कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही ये जानकारी आपको यूजफुल लगी है तो आप इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें। और अगर आप ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.